Hello friends and student, मैं अयूब खान एक बार आप सभी का Sharda Sadan group of education के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, पिछले वीडियोज में हमने आपको बताया था थ्री डी, 3D का जो टॉपिक था वो स्टार्ट किया था। 3D में आपको मैंने डायरेक्शन कोसाइन, डायरेक्शन रेशियो ये बता दिए। उसके बाद में मैंने आपको equation of a line which passing through a point, ये वेक्टर फॉर्म और इसकी कार्टेशियन फॉर्म दोनों में मैंने आपको बताया कैसे कन्वर्ट करते हैं इनको। इसके बाद में मैंने आपको बताया था कि equation of a line which passing through two points, इसका भी मैंने वेक्टर फॉर्म और कार्टेशियन फॉर्म बताया। फिर मैंने आपको बताया था इसमें कि angle between twolines जो है कैसे फाइंड करते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया इसमें। इसके बाद में आपका concept था इसमें कि लाइन पैरेलल होंगी तो क्या यूज करेंगे, लाइन आपकी परपेंडिकुलर होंगी तो क्या concept यूज करेंगे। इसके बाद में हमने बताया था आपको shortest distance between two lines, उसमें मैंने आपको बताया था कि स्क्यू lines होंगी तो आपके, आप उसके लिए distance कैसे निकालोगे और पैरेलल लाइन होंगी तो आप उनके between distance कैसे फाइंड करोगे। तो आज हम इसकी डाउट्स क्लियर करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एक्सरसाइज आपका यहां पर है 11.2। इसमें आप क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो सोल्व करना आपको। इसमें फाइंड करना है so that the lines, three lines with direction cosine, three lines की डायरेक्शन कोसाइंस आपको गिवन है, वो हम यहां पर शो करते हैं। Given direction cosines of three lines, given direction cosines of three lines are, आपके पास गिवन है ये twelve by thirteen comma minus three by thirteen, minus three by thirteen comma minus four by thirteen. ये तो आपके पास लाइन एल वन के डायरेक्शन कोसाइन है, direction cosine of L one, direction cosine of L one ये आपके पास है। नेक्स्ट आपको गिवन है four by thirteen, twelve by thirteen, four by thirteen, twelve by thirteen and थ्री बाई थर्टीन। ये जो डायरेक्शन कोसाइन है ये आपके पास direction cosines of L two, line L two. इसके आफ्टर में है आपके पास में थर्ड वाली जो लाइन है उसकी डायरेक्शन कोसाइन, उसका डायरेक्शन कोसाइन आपको गिवन है three by thirteen, three by thirteen minus four by thirteen comma twelve by thirteen. ये है direction cosine of L three. L one, L two and L three, यहां पर थ्री lines दी हुई हैं। अब ये क्या कह रहा है, ये आपको ये कह रहा है कि ये जो direction cosine line L one, L two और एल थ्री का आपको गिवन है, ये क्या है, आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर। ये क्या है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर। तो आप देखिए first of all line L one और एल टू के लिए यहां शो करेंगे। भाई ये आपके पास क्या दिया हुआ, डायरेक्शन कोसाइन। मैंने बताया था जब डायरेक्शन कोसाइन गिवन हो लाइन में तो वो परपेंडिकुलर होंगी, तो क्या concept होगा, आप यहां लिखोगे L one L two plus M one M two plus N one N two equals to zero आ जाए तो क्या होंगी direction cosines of L one and L two. ये आपका इनका मल्टीप्लीकेशन जो है करेंगे और फिर सम करेंगे तो जीरो आ जाएगा। तो लाइन एल वन और एल टू क्या होंगी यहां पर, परपेंडिकुलर होंगी। तो देखिए इसके लिए for line L one and L two, L one and L two. अब परपेंडिकुलर के लिए हमारे पास क्या concept होगा, L one L two plus M one M two plus N one N two is equal to zero आना चाहिए। Is equal to क्या आना चाहिए, जीरो। या आप एक बार इसका ये हमें प्रूव करना है तो प्रूव में आप इसका डायरेक्शन कोसाइंस का मल्टीप्लीकेशन करेंगे। तो देखिए आप first L one L two मतलब ये एल वन है, ये एम वन है और ये एन वन है। ये इसी टाइप से L two M two N two, ये इसी टाइप से L three M three and N three. Clear. हम यहां से इसका डायरेक्शन कोसाइंस का मल्टीप्लाई करके फिर सम करेंगे, वो जीरो आएगा तो क्या हो जाएंगे, L one and L two क्या होंगी, परपेंडिकुलर होंगी, म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगी। देखिए twelve by thirteen into four by thirteen फिर plus minus three by thirteen into twelve by thirteen, फिर plus minus four by thirteen into three by thirteen, three by thirteen. Multiply करो forty eight by one hundred sixty nine, फिर minus thirty six by one hundred sixty nine, फिर minus twelve upon one sixty nine. ये आ गया हमारे पास forty eight by one sixty nine minus, इन दोनों को प्लस करें माइनस माइनस वाले को अपन, तो क्या आएगा हमारे पास one sixty nine LCM minus thirty six minus twelve, minus thirty six और माइनस ट्वेल्व कितना होगा minus forty eight, forty eight by one sixty nine. और यहां से, ठीक है, यहां से हमारे पास क्या होगा minus forty eight by one sixty nine. अब दोनों का आपने सम किया, दोनों का सम किया तो आपके पास क्या, ये तो आया नेगेटिव में माइनस का forty eight by one sixty nine और ये हमारे पास आया forty eight by one sixty nine plus का, तो ये दोनों कैंसिल होंगे तो जीरो आएगा। क्या आएगा जीरो। तो जीरो आ गया तो हमारे पास क्या आया, so L one perpendicular to L two. अब इसी टाइप से आपको फॉर एल टू और एल थ्री के लिए करना है, for L two and L three के लिए आपको यूज करना है। अब एल टू और एल थ्री के लिए आप यूज करोगे तो क्या आएगा, L two L three plus M two M three plus N two M three. Clear. अब यहां से ध्यान देना, एल टू और एल एल थ्री कितना है वो देखिए आप, यहां से एल टू और एल थ्री दिखाई दे रहा आपको, four by thirteen into three by thirteen, फिर plus twelve by thirteen into minus four by thirteen, फिर plus three by thirteen into twelve by thirteen. अब इनका मल्टीप्लीकेशन भी आपके पास जीरो आ जाए तो ये क्या होगा, यहां पर ये भी क्या होंगे, एल टू और एल थ्री भी क्या होंगी, परपेंडिकुलर होंगी। तो यहां पर देखिए आप, यहां से twelve by one sixty nine minus.
48 by 169 plus 36 by 169। तो इन दोनों का प्लस करोगे तो वही 48 by 169 minus 48 by 169, cancellation होगा, ये भी जीरो आ गया। सो यहां लिखोगे L2 perpendicular to L3 and similarly, similarly L1 perpendicular to L3। ठीक है, फिर आप लास्ट में लिख देना hence line L1, L2 and L3 mutually, mutually perpendicular। ठीक है, तो ये क्या होगी, तीनों जो लाइन है आपकी ये परपेंडिकुलर होगी। यहां आपने परपेंडिकुलर का concept यूज किया, तो ये आपके पास क्या था, परपेंडिकुलर वाला concept है। ये concept है आपका। आपके पास डायरेक्शन कोसाइंस आपको गिवन है, तो लाइन को जो है परपेंडिकुलर कैसे करेंगे उसमें आप ये concept यूज करोगे। ठीक है, नोट कीजिए। क्वेश्चन नंबर 2 का solution कर रहे हैं। इसमें क्या कह रहा है, so that the line through the point is perpendicular to the line through the points. तो आप यहां लिखोगे गिवन पॉइंट्स आर। अब यहां से आपके पास जो है गिवन पॉइंट्स जो है वो क्या क्या है। पॉइंट ए आपके पास गिवन है 1 माइनस 1 और 2, 1 माइनस 1 एंड 2। बी पॉइंट आपको गिवन है 3 4 माइनस 2, 3 4 माइनस 2 एंड सी पॉइंट क्या गिवन है आपके पास में, 0 3 2, 0 3 2 एंड डी पॉइंट क्या गिवन है आपके पास में, 3 5 6, 3 5 एंड 6, ये गिवन आपके पास। अब यहां क्या कह रहा है कि इन पॉइंट ए बी से जाने वाली जो लाइन है और पॉइंट सी डी से जो पासिंग होने वाली जो लाइन है वो दोनों क्या है, परपेंडिकुलर है। तो आप लिखोगे then direction ratios of line A B, line A B के डायरेक्शन रेशियोज आप निकालते हो तो कैसे निकालोगे, x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, ऐसे निकालेंगे। अब आप ए बी के जो डायरेक्शन रेशियो जो फाइंड करो यहां से, x two minus x one three minus one, y two minus y one and z two minus z one, z two minus z one. तो हमारे पास क्या आएंगे इसके डायरेक्शन रेशियो, 2 5 और minus four. Clear. And direction ratios of line C D, क्योंकि सी और डी पॉइंट को ज्वाइन करने वाली जो लाइन है वो सी डी है, और सी डी के डायरेक्शन जो रेशियोज होंगी वो क्या होंगी, वही x two minus x one, y two minus y one and z two minus z one. तो यहां ध्यान दीजिए सी और डी में आपके पास x two minus x one करेंगे यहां से, three minus zero, y two minus y one, z two minus z. Solve करोगे 3 2 4, ये हमने डायरेक्शन रेशियो निकाल लिए। अब डायरेक्शन रेशियो जब आपको गिवन हो तो लाइन जो है परपेंडिकुलर होंगी, तो आप प्रूव करोगे कौन से concept से, A one A two, B plus B one B two plus C one C two से। सो आप यहां लिखोगे then A one A two plus B one B two plus C one C two. अब ए वन ए टू क्या है आपके पास में जो गिवन आपके पास two into three, B one B two five into two and C one C two क्या है हमारे पास माइनस फोर इंटू फोर, ये होगा। कितना आएगा six plus ten minus sixteen plus sixteen minus sixteen equals to क्या आ गया जीरो, इक्वल्स टू क्या है हमारे पास जीरो। तो आपके पास concept आया A one A two plus B one B two plus C one C two equals to zero. So आप यहां ये आप यहां शो कर दोगे, so line A B perpendicular to C D, यही आपको प्रूव करना था, हेंस प्रूव।
अब इसी टाइप से आपको क्वेश्चन नंबर थर्ड सोल्व करना है। थर्ड में क्या है, ऐसे ही आपको पॉइंट गिवन है और उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कह रहा है कि लाइन जो है पैरेलल है, पैरेलल होंगी तो क्या होगा, डायरेक्शन जो रेशियोज हैं वो इक्वल आएंगे। बस आपको वहां क्या निकालना है, केवल डायरेक्शन जो रेशियोज है वो निकालना है। और डायरेक्शन रेशियो जो इक्वल आ जाएंगे तो दोनों लाइन क्या हो जाएंगी, ए बी और सी डी ये क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। उसमें इतना ही करना है, उसमें ये आपको प्रूव नहीं करना, उसमें केवल डायरेक्शन रेशियोज इक्वल आए तो आप लिख देना उसमें A one is equal to A two, B one is equal to B two, C one is equal to C two, then the line A B parallel to line C D. आपको यहां पर गिवन है जो पैरेलल वेक्टर है वो given that line parallel, line parallel to the vector, vector parallel जो होता है उसको बी वेक्टर से डिनोट कर देते हैं। पैरेलल वेक्टर को मैंने बताया था आपको, यह आपको गिवन है three I cap plus two J cap, three I cap plus two J cap minus two K cap, and आपको दिया हुआ दूसरा इसमें क्या कह रहा है, ये कह रहा है passes through the point, through the point, point आपको गिवन क्या है, पासेस थ्रू द पॉइंट आपको गिवन है one two three, one two and three, ये पॉइंट आपको गिवन है। अब जब भी point passing through the point आता है तो वो जो है क्या होता है, पोजीशन वेक्टर होता है। क्या होता है, पोजीशन वेक्टर। तो आप यहां से लिख सकते हो ऐसे, आपको यहां पर ये नहीं दिया हुआ है कि आपको इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना है या आपको कार्टेशियन फॉर्म में लिखना है, ठीक है ना। तो आपको इक्वेशन ऑफ ए लाइन लिखना है, तो आप यहां लिखोगे let the equation of a line which passing through through the point 1 2 3। तो equation of a line which passing through a point क्या होता है, x minus x one upon A, y minus y one upon B, z minus z one upon C. अब इसके जो डायरेक्शन कोसाइन है, Direction ratios DRS of line क्या दिए हुए हैं आपके पास, 3 2 माइनस 2। डीआरएस कहां से निकालते हैं? डीआरएस हमेशा निकालते हैं जो पैरेलल वेक्टर होता है, जो पैरेलल वेक्टर होता है उससे डीआरएस निकालते हैं, और जो आपके पास पोजीशन वेक्टर होता है उससे पॉइंट निकालते हैं, उससे पॉइंट अपन फाइंड करते हैं, ध्यान रखना। अब यहां से देखिए पॉइंट आपको क्या गिवन है, x minus one upon a three, y minus two upon two, फिर इसके बाद में z minus three upon minus two. ये आपके पास equation of a line which passing through the point 1 2 3 आपने फाइंड कर लिया। ये इसका कौन सा फॉर्म आ गया, कार्टेशियन फॉर्म। ये इसका कार्टेशियन फॉर्म आ गया। अब कार्टेशियन फॉर्म आ गया तो इस कार्टेशियन फॉर्म को आप कन्वर्ट करते हो किसमें, वेक्टर फॉर्म में। वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करोगे तो देखो कैसे निकालेंगे इसको। जो आपके पास equation of a line which passing through a point given है उसके इक्वल टू आप लैम्डा लेट कर लेना, x minus one upon three, y minus two upon two, z minus three upon minus two equal to lambda. ये आपको लेट करना है, ठीक है। अब यहां से आपको क्या फाइंड करना है, एक्स वाई और जेड फाइंड करना है। तो आप यहां से लिखोगे x minus one by three equal to lambda, so x equal to कितना आएगा, थ्री लैम्डा प्लस वन। फिर y y, y minus two upon two equal to lambda, तो y equal to two lambda plus two आ जाएगा, ठीक है। इसी टाइप से z minus three upon minus two is equal to lambda, तो z इज इक्वल टू आएगा minus two lambda plus three. ये आपने फाइंड कर लिया। फाइंड करने के बाद में आप क्या लिखते हो, यहां से आप यहां से लिखोगे, सो से क्या लिखोगे, three lambda plus one i cap plus two lambda plus two j cap plus two lambda two j cap, फिर यहां से plus minus two lambda plus three k cap. ये आपने यहां इसको वेक्टर फॉर्म में शो करेंगे इसको। अब तो भाई इसके इज इक्वल टू तो क्या होता है, इसके इज इक्वल टू तो होता है आर वेक्टर, क्लियर। और आप यहां से लिख सकते हो आई के प्लस टू जे के प्लस थ्री के के, फिर प्लस लेमडा बाहर, और ये आ गया हमारे पास कितना, आई के प्लस टू जे के माइनस टू के के।
क्लियर। अब यहां से आपने ये फाइंड कर लिया, यहां से आपने क्या फाइंड कर लिया, ये फाइंड कर लिया, सॉरी यहां पर थ्री आएगा ना, थ्री। तो देखो ये हमारे पास क्या आ गया, equation of a line which passing through the given point, इसका कौन सा फॉर्म आ गया, वेक्टर फॉर्म आ गया, ये वेक्टर फॉर्म है इसका। तो ये यहां पर क्या होता है, ये होता है इसका पोजीशन वेक्टर, और ये क्या होता है इसका पैरेलल वेक्टर। ये आपका equation of a line which passing through the given point आ गया। तो इस टाइप से आप क्या करोगे, कोई भी आपके पास पॉइंट दिया जाए उस पॉइंट से पासिंग होने वाली जो लाइन है वो आप इस टाइप से फाइंड करोगे। मैंने इसमें दोनों concept क्लियर करवा दिया आपको कि उस पॉइंट से पासिंग होने वाली जो इक्वेशन ऑफ ए लाइन है वो आपको मैंने कार्टेशियन फॉर्म में भी बता दी, कार्टेशियन फॉर्म कैसे शो करते हैं और कार्टेशियन फॉर्म से आप जो वेक्टर फॉर्म कैसे बनाओगे वो दोनों बता दिए। तो इस टाइप से आप इसको नोट करोगे। Is equal to y minus four by five, y minus four by five और is equal to z plus eight by six, z plus eight by six. ये आपको given equation of a line है। अब given equation of a line जो है इसमें ध्यान दीजिए आप कि इस लाइन के जो डायरेक्शन रेशियोज है वो क्या है, direction ratios of line first क्या गिवन है भाई, three five six. Clear. So the equation of a line which passing through, which passing through the point, जो पॉइंट आपको गिवन है, the point minus two four minus five, minus two four minus five, minus two four minus five and parallel to line first. अब हमें कौन सा इक्वेशन फाइंड करना है, equation of a line which passing through the point and parallel to line first. तो आपके पास कौन सा इक्वेशन होगा, ध्यान देना, x minus x one upon a is equal to y minus y one upon b is equal to z minus z one upon c.
ये होता है। तो आपके पास देखो जो एक्स वन वाई वन और जो जेड वन है वो तो पॉइंट है, और ए बी सी देखो इस लाइन के पैरेलल अगर लाइन होगी तो लाइन पैरेलल कब होती है, मैंने अभी प्रूव किया था, जब उनके डायरेक्शन रेशियो जो है उसके डायरेक्शन रेशियो जो है वो इक्वल होंगे तो लाइन क्या होंगी अपने आप में पैरेलल होंगी, और डायरेक्शन रेशियो इक्वल नहीं होंगी तो लाइन क्या होंगी, पैरेलल नहीं होंगी। अब पैरेलल जो लाइन होगी उसमें क्या होता है, केवल पॉइंट चेंज होता है और डायरेक्शन रेशियो सेम रहते हैं। तो यहां से क्या रहेगा, x minus x one upon A minus A कितना है आपके पास में, ए आपके पास थ्री है, y minus y one upon B और z minus z one, z minus z one upon C, z minus z one upon C है हमारे पास में। अब इसको आप सोल्व करोगे तो आपके पास क्या आएगा, ध्यान देना, x plus two by three y minus four by five is equal to z plus five by six. तो ये आ गई आपके पास क्या, equation of a line which passing through the given point and also parallel to line first. तो ये आप इस टाइप से इसको सोल्व करोगे। जब आपको पैरेलल लाइन फाइंड करनी हो तो उसमें डायरेक्शन रेशियो सेम रहेंगे, केवल पॉइंट आप जो आपको गिवन है वो पॉइंट पुट कर देना एक्स वन वाई वन और जेड वन की जगह। वो आपके पास ओरिजिन पॉइंट है zero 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 and point next जो पॉइंट है वो आपके पास कितना ए लेट कर लिया आपने, मान लीजिए इसके कोऑर्डिनेट है फाइव है माइनस टू एंड थ्री, ये है ना five minus two and three. अब देखो दोनों पॉइंट से पासिंग होने वाले जो लाइन है उसका आपको डायरेक्शन रेशियो फाइंड करना है पहले। तो आप लिखोगे direction, so direction ratios of line O A क्या होगी, डायरेक्शन रेशियोज ऑफ लाइन वही x two minus x one, x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one. भाई ध्यान दीजिए एक्स टू कितना है, Five minus zero minus two minus zero three minus zero, तो क्या आएगा हमारे पास? फाइव माइनस टू और थ्री। ये तो हमारे पास क्या आ गए इसके direction ratios, means A B and C, यह है हमारे पास। तो आपको यहां फाइंड करना है equation of a line which passing through the origin and, तो आप यहां लिख देना भाई, क्या लिखोगे ध्यान दो, इक्वेशन। अब यहां टू पॉइंट आ गए, अब टू पॉइंट से पासिंग होने वाली जो इक्वेशन है, टू पॉइंट से जो पासिंग होने वाली इक्वेशन ऑफ ए लाइन है, तो आप कैसे लिखोगे? So the equation of a line which passing through the origin 0 0 0 and point 5 minus 2 and 3। तो ये क्या भाई टू पॉइंट आ गए यहां पर। अब टू पॉइंट से पासिंग होने वाली इक्वेशन कैसे निकालेंगे हम भाई? टू पॉइंट से पासिंग होने वाली इक्वेशन का हमारे पास जो फॉर्मूला था वो था x minus x one upon x two minus x one, y minus y one upon y two minus y one, z minus z one upon z two minus z one, यही था भाई हमारे पास। तो एक्स वन वाई वन और जेड वन तो क्या ओरिजिन पॉइंट के कोऑर्डिनेट है, तो एक्स माइनस जीरो और x two minus x one आपने फाइंड कर ही लिया भाई। क्या था हमारे पास? ये था हमारे पास five minus zero, y minus y one, ये हमारे पास था minus two minus zero, z minus z one, ये भी जीरो है, z two minus z one क्या है हमारे पास? थ्री माइनस जीरो। तो आपके पास इक्वेशन क्या आएगा? X upon five, y upon minus two, z upon three. अब ये इक्वेशन है कौन सी फॉर्म में आ गया ये? ये तो आपका कार्टेशियन फॉर्म में आ गया, और कार्टेशियन फॉर्म से आप इसको वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करोगे। अब कार्टेशियन फॉर्म से इसको वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करें तो क्या लेट करें इसके equal to x by five equal to y by minus two and is equal to z by three is equal to lambda. जब भी आप कार्टेशियन फॉर्म को वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करोगे तो आप वहां लैम्डा लेट करना होगा। तो लैम्डा लेट करोगे तो आप क्या करोगे इसका ध्यान दीजिए। First of all x by five equal to lambda, so x equal to five lambda, and y by minus two is equal to lambda, y is equal to minus two lambda and z by three equal to lambda, z equal to three lambda. ये आ गया हमारे पास। अब आप यहां से लिखोगे, इसको आप ऐसे भी डिनोट कर सकते हो, so x equal to five lambda plus zero, y equal to minus two lambda plus zero, z equal to three lambda plus zero, ये होगा। अब आप क्या करोगे, so x i k plus y j k plus z k cap is equal to, हम यहां पुट करेंगे five lambda plus zero i k minus two lambda plus zero j k, फिर plus three lambda plus zero k cap. Clear है? अब इसको आप इधर से डिनोट करोगे तो क्या आएगा, zero i k plus zero j k plus zero k cap. Lambda बाहर शो करोगे तो five i k minus two j k और प्लस थ्री के कैप। और इधर क्या है हमारे पास, x i k plus y j k plus z k cap. इसके आफ्टर में ध्यान दीजिए, आप दोनों की कंपेयरिंग करके आप लिख सकते हो। ये तो आपके पास किसके इक्वल टू आ गया, R vector is equal to क्या आया हमारे पास, zero into i k plus zero into j k plus zero into k k plus lambda five i k minus two j k plus three k k. तो ये कौन सा आ गया, equation of a line which passing through the given point, ठीक है ना। तो ये आ गया इसका आपके पास में वेक्टर फॉर्म आ गया।